हेलो फ्रेंज, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से नमस्त इंगलीज की न्यूस सेशन में जहां पे हम अलग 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 प्रतार के ग्रेमर टिप सीखते हैं आपके सामने ये न्यूस है और आज हम जानेंगे अलोंग साइट के बारे में काफी एक नया डर्म होगा आप लोगों के लिए तो अच्छे से समझेंगे अलोंग साइट का अपने डेली लाइफ में यूस पर आगे बढ़ने से पहले छोटी सी जानकारी देना चाहूंगा अ अपने आप में एक यूनीक फीचर है जो कि सिर्फ आपको जो है नमस्ते इंगलिस प्रोवाइड कर रहा है तो जल्दी से जोइन कीजी हमारा अलिमिटे अकाउंट चलीए अब आज आते हैं अपने मेंट पॉइंट पे न्यूस पढ़ लेते हैं बद सचीन तंदूलकर अम अंब भाक करी अलॉओं साइड के अलॉंँचाइड का जो यहां पर यूज वा य हूए है? के साथ साथ किस sense में उस हुआ है as a preposition के साथ साथ के रुख में ठीक है चलिए अब एक बार इसका जो है sentence हम अपने हिसाब से बना इजी सा देखिए the children the children work alongside ठीक है their parents in the field ठीक है in the field ठीक हमकिया रहे कि जो बचचे जो है न अपने माता पिता की साथ खेत में काम कर रहे है तो the children work alongside kate their parents in the field खेत में अपने माता पिता की 7-7 बच्चे क्या कर रहे है work कर रहे है the children work या करते हैं आप एसे बोल लो करते हैं ठीक है the children work alongside अधियर पेरेंट्स इंदा फिल्ट तो आपनी जाना किस ताइट से यूज़ हुआ है के साथ साथ आप भी संटेंस बना के दिखाओ कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट सेक्शन आपका इंतजार कर रहा है सभी लोग पढ़ना चाहेंगे इवन दो मैं भी पढ़ना चाहांँगा आपके comment को तो एक sentence आप भी बना के दिखाओ alongside का यूज़ करते हुए और सेम मीनिंग के साथ यहां पर यूज़ हुआ है कि क्रिस्टानो मैसी और रोनाल्डू की साथ साथ तीसरा फेमस नाम को नहीं खेल जगत में सचिन तर्दिल करके साथ साथ इस टैक से भी नहीं यूज़ वाए ठीक है मैं आपको बताई दिया क्या करना है comment section में comment करना है एक along side से related sentence बनाना है आपको ठीक है तो यह चोड़ा सकाम आप लोगों के लिए और जाते जाते फिर से बोलना चाहूंगा unlimited account जरूर जोइन कीजिए और आपको जो है बोल कर practice करके अंग्रेजी सीखने का मोका मिलेगा अपने अपने यूनीट फीचर है ठीक है तो जड़ा सोचिए गा इस बारे में that is for your benefit चलिए so we will meet you in the next video have a great day and keep smiling thank you